नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। हमारे चैनल में आपका स्वागत है। ताकतवर America की आंख से आंख मिलाकर बात करने वाले Cuba में आज कास्त्रो युग का अंत हो गया। साठ के दशक में Cuba के प्रधानमंत्री बने फिदेल कास्त्रो ने दो हज़ार आठ में बतौर राष्ट्रपति अपने पद से इस्तीफा दे दिया था, जिसके बाद उनके भाई राउल कास्त्रो ने सत्ता संभाल ली थी, जिन्होंने करीब दस साल तक बतौर राष्ट्रपति Cuba पर शासन किया। अक्सर बीमार रहने की वजह से पद छोड़ने की इच्छा जता चुके राउल कास्त्रो ने आज अपने पद से इस्तीफा दे दिया और अब Cuba की कमान Miguel डियाज कनेल के हाथ में होगी। लंबे समय तक Cuba के उपराष्ट्रपति रहे Miguel डियाज राउल कास्त्रो के काफी करीबी माने जाते हैं। Miguel के सत्ता संभालते ही उन्नीस सौ उनसठ की Cuba क्रांति के बाद ऐसा पहला मौका होगा जब कास्त्रो परिवार से न होने के बावजूद कोई अन्य शख्स Cuba का राष्ट्रपति बनेगा। दो हज़ार तेरह में देश के उपराष्ट्रपति का पद संभाल चुके राउल कास्त्रो सत्तावन वर्ष के हैं और पार्टी के वफादार माने जाते हैं। Miguel डियाज का जन्म उन्नीस सौ साठ में हुआ था, जिसके ठीक एक साल पहले फिदेल कास्त्रो ने देश की सत्ता संभाली थी। Miguel को कास्त्रो परिवार का वफादार और उनका दाहिना हाथ माना जाता है, जिन्हें दो हज़ार तेरह में Cuba के उपराष्ट्रपति पद सौंपा गया था। और अब Miguel डियाज कनेल इस कैरेबियाई द्वीप के देश Cuba के राष्ट्रपति बनेंगे।